तो यार आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे अरेज के बारे में। अरेज क्या होता है, ये हमारी पांचवी वीडियो है। तो अगर आप सी प्लस प्लस के बिगिनर हैं तो आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप ये कंप्लीट कोर्स देखें, ये प्ले लिस्ट में चल जाएँ चैनल में और ये कंप्लीट कोर्स देखें। तो अब शुरू करते हैं अरेज के बारे में। तो यार अरेज एक कंसेक्टिव मेमोरी लोकेशन होती है और इन सब का डाटा टाइप एक जैसा होता है। मतलब जो भी अरेज में होंगे इन सबका डाटा टाइप एक होगा। मतलब इंट की अरे है तो सबका डाटा टाइप इंट ही होगा। तो अरे को हम किस तरह इनिशियलाइज करते हैं? अरे को इनिशियलाइज करने के लिए दो तरीके हैं। एक पहला तरीका जो पहले यूज़ किया करते थे तो वो करते थे, पहले हम अरे लिखते थे और उसके बाद हम लिखते थे कि भाई हमारी जो अरे है वो किस डाटा टाइप की होगी, लाइक हमारी इंटीजर की है। फिर हम लिखते थे भाई इसका साइज़ क्या होगा, लाइक फाइव साइज़ की मैं अरे बना लेता हूँ। तो फिर लिखते थे इसका नेम क्या है। नेम तो हम कोई भी रैंडम कोई भी नाम कोई भी नाम रख सकते हैं इसका, तो मैं ए आर रख देता हूँ। लेकिन इसके लिए क्या करना पड़ता था, इसके लिए आपको अरे का हेडर फाइल इंक्लूड करवाना पड़ता था। लाइक आईओस्ट्रीम के बाद हम इंक्लूड करवाते थे हैश इंक्लूड अरे। तो लेकिन अब थोड़ा एडवांस आ गया, तो अरे को इनिशियलाइज करने के लिए दूसरा तरीका हम फॉलो करेंगे। तो यार इसको कमेंट करते हैं और दूसरा तरीका जिसके ज़रिए हम अरे को इनिशियलाइज करते हैं वो देखते हैं। तो इसको कमेंट कर देता हूँ। तो अरे को इनिशियलाइज करने का दूसरा तरीका है कि हम लिखें अरे का डाटा टाइप, लाइक इंट की है तो साथ लिख दें अरे का मतलब जो भी नाम रखना हो, कोई भी नाम आप रैंडम रख सकते हो। मैं अरे रख ए डबल आर रख देता हूँ। तो इसका साइज़ कितना होगा, तो ब्रैकेट डाल के इसका अंदर साइज़ लिखेंगे, मतलब लाइक हमारे पास फाइव की रे है, ओके। तो ये हमारे पास अरे इनिशियलाइज हो गई। भाई तू तो ख़त्म हो जा। हाँ, ये अरे इनिशियलाइज हो गई। तो अरे के बारे में एक और है, अरे के जो है ज़ीरो से स्टार्ट होती है, मतलब फाइव की रे है तो zero one two three four index में होगी। मतलब हमारे पास अरे तो फाइव की है लेकिन इंडेक्स इसका एक पीछे होगा। हम मतलब इस, इधर इसको अगर इनिशियलाइज करूँ तो इस तरह करूँगा, इज इक्वल टू डाल के मैं फाइव वैल्यू फाइव वैल्यू ले लूँगा। तो मैं फाइव वैल्यू लेता हूँ, पहले लेता हूँ टू, फिर three four five six like ले ली। तो अब मैं इधर सी आउट करवाता हूँ। सी आउट करवाना वो सिंपल है, मतलब लाइक इसका नेम लिखो और जो सा इंडेक्स हमने सी आउट करवाना है वो लिख दो। तो अगर मैं लिखता हूँ हमारा मतलब जो पहला है, पहली एलिमेंट है, ये हमारा अरे के जीरो इंडेक्स पे पड़ा होगा। लाइक हम मैं इधर जीरो लिख जीरो लिखता हूँ या फिर एंड लाइन लिख देता हूँ बैक स्लैश एन। तो पहला एलिमेंट होगा वो जीरो इंडेक्स पे पड़ा होगा। तो इसका रन करता हूँ।
तो हमारे पास वैल्यू टू आ गई। लेकिन अगर मैं इधर फोर, अब मैं फोर लिखता हूँ तो हमारे पास फिफ्थ एलिमेंट आएगा, लाइक सिक्स आएगा। हमारे पास जो फिफ्थ एलिमेंट है सिक्स वैल्यू वो आएगी। लेकिन अगर मैं इधर फाइव लिखता हूँ तो हमारे पास गार्बेज वैल्यू आएगी। मतलब अरे को तो फाइव थी, लेकिन जब मैं इधर फिफ्थ लिखूंगा इसका मतलब सिक्स एलिमेंट, तो अगर फिफ्थ इंडेक्स का मतलब सिक्स एलिमेंट लगा, सिक्स एलिमेंट तो हमारे पास है ही नहीं, तो इसलिए ये गार्बेज वैल्यू आएगी। तो ये garbage value minus eighty five eight nine, ये गार्बेज वैल्यू आ गई। तो यार अब हम अरे की सॉर्टिंग के बारे में बात कर लेते हैं। अरे को असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना या अरे को डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना, ये बहुत क्वेश्चन कॉमन होता है। तो हम इसको कर लेते हैं सिंपली। कैसे करते हैं, तो आपने करना क्या है, सबसे पहले हेडर इंक्लूड करवाना है, हैश इंक्लूड एल्गोरिथम, एल्गोरिथम, और इसको हम कमेंट कर देते हैं ताकि ये हमारे पास विजिबल ना हो। तो फिर हम लिखेंगे इधर सॉर्ट, जो अरे का नेम है अरे लिखेंगे, फिर नेम के साथ प्लस जो इसका साइज़ है, मतलब फाइव साइज़ है तो फाइव लिख देंगे। ओके, तो अगर तो हमने असेंडिंग ऑर्डर में करवाना है तो हम लिखेंगे क्या, for int i is equal to zero, I less than five, I plus plus, then simply output करवा देंगे अरे आई। ओके, और यहाँ पे मैं स्पेस देता हूँ तो क्लियर हो सके। हाँ, इधर लिख देते हैं असेंडिंग ऑर्डर। ये ये हमारे पास सॉर्ट हो गए। अरे सी आउट इधर लिख देते हैं असेंडिंग ऑर्डर। ओके, तो बैकस्लैश एन लिख देता हूँ ताकि नेक्स्ट लाइन में आए हमारे पास क्लियर हो। अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में करनी है तो क्या सिंपली इसको मैं कॉपी करता हूँ, control C and then paste करूँगा। क्या इधर डिसेंडिंग ऑर्डर लिख दूंगा और I is equal to five कर दूंगा। आई को क्या करूँगा, greater than equal to zero, नहीं आई फाइव नहीं करूँगा क्योंकि ये फोर्थ इंडेक्स तक होगा ना, फाइव एलिमेंट फोर्थ इंडेक्स पे होंगे। I is equal to four करूँगा and then I minus minus कर दूंगा, तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर में हमारा प्रिंट करवा देगा। तो इधर मैं बैक स्लैश एन लिखता हूँ ताकि वो नेक्स्ट लाइन में आ सके। बैक स्लैश ओके, तो ये तो वैसे असेंडिंग में है तो इसको तोड़ फोड़ लेते हैं। इधर लिखता हूँ सेवन, आगे थ्री है, आगे लिखता हूँ टू, आगे लिख देता हूँ फाइव है, आगे लिख देता हूँ वन। तो ये ना असेंडिंग में ना डिसेंडिंग में है, तो हम सॉर्ट करके देख लेते हैं इसको।
तो ये असेंडिंग में one two three five seven and descending में seven five three two one. उम्मीद करता हूँ यार आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा।